जय माता की। आज मैं फिर आप सबके सम्मुख पूर्व जन्म से संबंधित ग्रह स्थिति पर एक नया कार्यक्रम लेकर हाजिर हुआ हूँ। मित्रों, पूर्व जन्म को जानने की इच्छा प्रत्येक व्यक्ति के मन में होती है। वर्तमान जन्म का उद्देश्य क्या है? उदाहरणार्थ, इस संसार में कोई व्यक्ति किसी विषय वस्तु को पाने के लिए अथक प्रयास करता है, लेकिन सफल नहीं हो पाता। वहीं दूसरी ओर इसके विपरीत किसी को वह सब विषय वस्तु आसानी से मिल जाती हैं। इस संसार में कोई व्यक्ति दुखी है तो कोई सुखी है। किसी के मन में बहुत पीड़ा है, संताप है और किसी के रिश्तों में अधूरापन है। ऐसे प्रश्न मनुष्य को परेशान किए हुए हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। यदि मनुष्य जीवन के अनुभवों को व सत्य को जान ले तो इन सब बाह्य बंधनों से छूट सकता है। इस माया रूपी संसार की माया व्यक्ति को भ्रमित किए हुए है तथा विषय व्यक्ति को मोहित किए हुए हैं। वह व्यक्ति पल भर की खुशियों को पाने के लिए कई जन्म मोहपाश में फंसा रहता है। ज्योतिष शास्त्र हमें इस विषय की बारीकी को समझने में मदद करता है। पंचम स्थान व्यक्ति के गत जन्म के पुण्य कर्मों का स्थान है। पूर्व जन्म के पुण्य कर्मों के आशीर्वाद की कितनी संपत्ति लेकर हम इस जन्म में आए हैं, इसका अनुमान सहजता से पंचम भाव से लगाया जा सकता है। पंचम स्थान व पंचमेश की स्थिति हमें इस विषय को समझने में मदद करती है। वर्तमान जन्म का भाग्य कितना प्रबल है, यह भाग्य स्थान भाग्य भाव से पता लगाया जाता है और भाग्य भाव से नवम स्थान जो भाग्य स्थान का भी भाग्य है, यानी पंचम भाव से ज्ञात किया जा सकता है। जब कोई व्यक्ति इस संसार में आता है, अर्थात इस धरती पर जन्म लेता है, तो उसके जन्म लेने की स्थिति का निर्धारण उसके पूर्व जन्म के संचित कर्मों के साथ-साथ उसकी अधूरी इच्छाओं व अधूरे कर्मों के आधार पर होता है। पंचम भाव भाग्य से नवम है, क्योंकि व्यक्ति का भाग्य पिछले जन्म के कर्मों का आधार पर निर्भर करता है। कुंडली में पंचम भाव की मजबूत स्थिति आपकी आत्मा को परिपक्व बनाती है। वह कुंडली में सूर्य की शुभ स्थिति व पंचम भाव के मालिक की शुभ स्थिति आपके जन्म के पुण्य कर्मों को दर्शाती है। पंचम भाव के स्वामी का मित्र क्षेत्री होकर भाग्य भाव या लगन में विराजमान होने पर व्यक्ति आसानी से जीवन में मनचाही इच्छाओं की पूर्ति कर पाता है। उसे परिवार और मित्रों का अच्छा सहयोग मिलता है।
वहीं पंचम स्थान के स्वामी कुंडली के छठे, आठवें या बारहवें भाव में विराजमान हो तो व्यक्ति विलक्षण बुद्धि क्षमता का मालिक होता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति कई बार अपने मन के विचार व भावनाओं पर काबू नहीं रख पाते और कई बार जीवन में अपने गलत निर्णयों के कारण इन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। जिनके छः, आठ, बारह भाव में पंचमेश हैं, ऐसे व्यक्ति अपनी बुद्धि क्षमता का योग्य इस्तेमाल करके अपने जीवन में बदलाव ला सकते हैं और जीवन को सही दिशा दे सकते हैं। दोस्तों, पूर्व जन्म से जुड़े रहस्यों पर इससे पहले भी हम दो कार्यक्रम बना चुके हैं। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप वहां जाकर उसे देख सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।